ये जो सड़क आप देख रहे हैं ये सड़क सीधे कस्या से पड्रोना के तरफ आरत और अफिशिली जहां पर हम खड़े हैं यहां पर आप खड़े हो जाते हैं तो पड्रोना दूर से ही देख सकते हैं यहां से पड्रोना सुरुगात हो जाता है पड्रोना एक ऐसा सहर जहां पर बड़े-बड़े malls कुल गएं बड़े-बड़े banks कुल गएं बड़े-बड़े चीजें develop की जा रही है लेकिन जब security की बात होती है सुरक्षा की बात होती है तो एक बार हमें सोचना पड़ेगा कि हम किस सहर में है कि वाकई में हम कितने सुरक्षित है और अगर कोई घटना घट जाती है तो पुलिस प्रसासन भी उस चीज के लिए कितना तयार है आईए उसकी थोड़ी सी हम जलक दिखाते हैं अभी हमारे सामने ये पोल दिख रहा है जहाँ पर प्रतिनिधियों का बड़ा बड़ा बैनर आपको दिख रहा होगा प्रतिनिधी तरह तरह से अपनी बाते कर रहे हैं हम लाएंगे बदलाओ पड़ोना का स्वाभी मान बढ़ाएंगे और तरह तरह की उधर भी बाते आपको दिख रहे होगी और इन बोर्ड्स के बीच में CCTV कैमरा भी दिख रहा होगा जो की एक लहजे से लगाया गया कि यहाँ पर यह CCTV कैमरा लोगों की निगरानी करेगा उन कल्प्रिट की निगरानी करेगा जो घटने को आंजान दे सकते हैं तो उस CCTV कैमरा जो की 360 डिगरी भया घूम घूम कर चारो पता चल जाती हैं इसी तरह यह कैमरा घूम घूम कर 360 ब्यू में तस्वीरे लेता और सच्चाईयां उगिलता पूरा यहां से कवरे जगर देखा जाए यह जो जगह है इसको तो आप पैचानी रहोंगे यह कटकुईयां मोड बोला जाता है कटकुईयां मोड है सामने आप देख रहे हैं और दूसरी तरफ आप देखेंगे तो कस्यां के तरफ यह रास्ता जाता है और एक रास्ता अंदर मार्केट के तरफ चला जाता है तो यहां पर पड्रोना की सुरुआत सुरू होती है और उस कैमरे को देखिए वो कैमरा इतना ज़्यादा सर्मा गया है इतन जब यहाँ पर हम तस्वीरे नहीं दिखा पा रहा है, तो यह यहाँ की बात हो रही है, हम चलिए पडरोणा के अलग अलग जगा, जहां कैमरे इंस्टॉल किये गए थे, हम उन जगा की बात नहीं कर रहे, जहां कैमरे लगने जरूरी हैं, लेकिन इंस्टॉल नहीं किए गहे लेकिन जहां इंस्टॉल किए गये थे उन कैमेरों की क्या इस्तिती है उस पर हम थोड़ा सा आपको नजर दिख़ें तो भाई यहां क्यामरे को इस्टॉल कर दिया गया गया कि 3-Stress date view में लोगों के निगरानी करे यहां पर कुछ लोग हैं अंकल जी यह कैमरा इस्टॉल किया गया था तो बहुत उमीदे रही होगी कि वाई चोर जो भी वेगरा हो गये सब कलप्रीट वेगरा होंगे उनको निगरानी करने में उनको पकड़ने में आसानी होगी तो यह कैमरा अभी तो दूसरे तरफ मुड़ गया होता है आए दिन छोटी बड़ी घटना यहां घटी रहती है सुरच्छा को ध्यान में रखते हुए काफी पहले सीसी टीवी कैमरा लगाया था लेकिन कम से कम डेड़ साल से सीसी टीवी कैमरा खराब है इस वजह से यहां जो भी घटना घटी है उसको साट आउट ने किया स बिल्कुल सही बात आपने कहा है तो जिस पर आपने बताया कि डेर साल से यह इंस्टॉल करने के बाद से डेर साल से बंद पड़ा हुआ है और अभी तक किसी भी तरह से कोई भी इसका संग्ञान लेने वाला नहीं है तो बड़ी लापरवाही दिख रही है बिल्कुल यह बहुत बड़ी लापरवाही है प्रसासन को चाहिए विशेसकार पुलिस प्रसासन को चाहिए इस कैमरा को दुरूस्त करावे यह उनीक फायदे की बात है जो भी क्राइम घटेगा घटना घटेंगी तो घटना को साट आउट करने में उनी को लाब होगा आम जनता को विरा किया जाता है तो ये किसी और को फायदा हो या ना हो पुलिस प्रसासन को मामले को समझने के लिए एक बहुत ही बड़ा क्लू वहाँ से मिल सकता है तो दूसरे जगा भी हम चलके वहाँ की कैमरे की तस्वीर आपको दिखाते हैं तो सिल्से लेवार आपको हम तस्वीर वो visuals मिल सकेंगे उस culprit की पहचान हो सकेगी लेकिन इस्तिती देखिए जनाब हम इस वक्त में सबसे ब्यस्ततम जगह में पड्रोना के सबसे ब्यस्ततम जवगह पे खड़े हैं सुभाज चौक पर जहां पर सुभाज चौक पड्रोना की दिल कही जाएगी हिर्दय कहा जाएग यहां भी आप तस्वीरे देखिए कि CCTV दो-दो इंस्टॉल करा गया है दो भाई साब कि मतलब 360 view और 360 multiply by 2 उतना security system है भाई लेकिन आप तस्वीरे देखिए कि यहां पर दो-दो जो CCTV लगे हुए है एक का जो camera है वो नीचे के तरफ move किया गया है और दूसरा एक तरफ किया गया है लेकिन वो moveable नहीं है यानि कि वो चालू नहीं है तो इसी स्तिती में आप खुद सोचिए कि आपके इस सुभाष शौक पर कोई घटना घटती है तो अगर प्रत्यक्ष दर्सी अगर कोई सामने नहीं आता है तो इस camera से क्या footage निकलेगा चमिन का footage निकलेगा या फि police investigate कर पाएगी ये सवाल खड़ा करते हैं तो ये सुभाष शौक की तस्वीर है सुभाष शौक जो की पड़ोना की जान है सान है यहाँ पर सुभाष चंद्रबोज की मुर्ती स्थापित है और यहाँ पर कही जाती है कि यहाँ पर कोई भी किसी तरह के घटना को अंजाम द फिर आगे चल कर कहीं हो लेकिन लगतार इतनी दिन पर तक हमने देखा ये camera निस्क्रिप पड़े हुए है तो हमारी नैतिक जिम्मदारी हो गई कि हम भोज इस जगा से गुजरते हैं इस जगा से हमेशा हमारा आना जाना होता है तो हमारी एक जिम्मदारी है कि अगर इस त इस जिस्टम का हिस्सा है जिस पर पूर रूप से एक लापरवाही दिख रही है ये मुख्य जगा है कम से कम हम सुदूर जगा अलग-अलग जगा जहां संभाव नहीं है कि वहाँ पर CCTV इंस्टॉलेशन कर सकें लेकिन कम से कम जो सबसे मुख्य मार्ग है सबसे मुख्य हम बड़ा सवाल यहाँ पर खड़ा करते तो यह सुबास चोक का रहा है और और अंदर चलते हैं और दिखाते हैं वहाँ की तस्वीरे क्या दिखती है अब भाया कोतवाली के सामने अगर कोई घटना घट जाती है तो कोतवाली के जतने अधिकारी घटना है उनको एक बार अपने कैमरे तो दिखेंगे नहीं क्योंकि कैमरे बंद पड़े हुए हैं, वहाँ पर आप देखेंगे तो बोर्ड से पीछे एक कैमरा छोट ऐसा जाकता को दिख रहा है, क्योंकि पूरा बोर्ड ने उसको गेर रखा है, उपर भी बोर्ड, डीचे भी बोर्ड, साधी, इनी की निगाहें जो है, वो पड़ोना के लोगों की रक्षा कर रही है, तो आप देखेंगे, तो दूसरे किसी के कैमरे यहाँ पर लोकल दुकानदार है, भाई अपनी सिक्योरिटी, अपने हाथ, तो भाई आपन बेवस्था करके, लोग कैमरा लगवा लगवा, महंगा महंग लेकिन अगर खुद ही कोतवाली के फूटेज के जरूरत पड़े, तो इन ही लोग को जाना पड़ेगा उस दुकानदार के पास, और उसके फूटेज को खंगालने की कोसिस की जाएगा, क्योंकि इनका खुद का अपने जो कैमरे इंस्टॉल करा गया है, उसकी स्तिती यह ह कि वो जाखी रहे चोटा सा, और वो सिर्फ उसमें जान परण बचा नहीं है, उखली एक बाड़ी पड़ा हुआ है वहाँ पे, तो भया किस तरह से लापरवाहिया ही है, कि अब हम क्या कहें, कि आस पास जब खुद ही सिक्योर्टी सिस्टम नहीं है, तो सोचने वाली बात यह मजबूरी भी हो सकती है पुलिस की, कि सायद इस तरह से स्कीम्स नहीं मिलते होंगे, जिस तरह से ठेकदारों को और जिम्मदारों को मिल जाते हैं, सायद प्रसासन में उस तरह से चीजों को करवाही नहीं की जाती होंगी, तो एक मजबूरी भी हो सकती है, लेकिन कहीं कहीं एक बड़ी एक लापरवाही हो रही है जिस चीज से पुलिस की मदद हो सकती है उससे दरकिनार करके जैसे मन करें वैसे सिस्टम चल रहा है अब चलिए तिलक चौक चलते हैं तो बहिए यह तिलक चौक है तिलक चौक एक ऐसा बाजार है जहां पर सारी चीज खरदारी आ पर है जो प्रमार देने के लिए तिलक चौक ही है तिलक चौक पर जो हमारी उंगली अगर दिख रही होगी तो इसके सिधाई में आप देखेंगे और तो आपको एक स्टेंड सा दिख रहा होगा सफेद में वहीं पर उसके अंस पड़े हुए हैं तो यह जगा है जहां पर कैमरे को इंस्टॉल किया गया था लेकिन वो कैमरा कहां है यह कहीं दिखी नहीं रहा है आपको दिख रहा है क्या हमको तो कहीं नहीं दिखा और आसपास कहीं कैमरा नहीं दिख रहा है तो यहां पर कैमरे इंस्टॉल किये गया थे यह सुमीद में कि यहां पर छोटी छोट जो भी घटना है घटेंगी तो उसका अगर कोई प्रत्यट्श ध्रसी तयार नहीं होगा तो हम कैम्रे के माद्यम से निगरानी कर सकेंगे अगर कोई घटना घटनी होती है पर्डौना में अगर हो जाती है तो अगर उसका साख्ष कहीं से जूट पाए तो वो देखा जा सकता है तो कहीं न कहीं दिख रहा है दिख रहा है शानदार रिपोर्टिंग कर रहा है कैमरा इधर लगा हुआ तो ये तिलक चॉक की तद्मीर आप देख रहा है तिलग चौक पर हम चारू तरफ अगर देखेंगे तो जो कैमरा इंस्टॉल करा गया था वो तो वह उस जगज से आटा दिया गया लेकिन नए कैमरा फिर से इस्टॉल नहीं किया गया है और देखे किस तरह से चीजे हैं हम इस अंक में तो ये दिखा रहे हैं कि कैमरा कहां कहां इस्टॉल था और वो कैमरा की स्थिती जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं हमारे रिपोर्ट में आपने देखा कि जहां भी कैमरे इस्टॉल किये गये थे चाहे कारण जो भी रहा हो अब कैमरे संचालित नहीं है या सक्रिय नहीं है लेकिन अगले एपिसोड में हम आपको दिखाएंगे यह पड्रोना इतना अगर विकास कर रहा है यहाँ पर बड़े-बड़े बैंक्स आ गए हैं बड़े-बड़े मौंस खुल नहीं है लोगों की आम दनी बड़ गई है तो ऐसे केस में खत्रे भी बढ़े है तो उस खत्रे के लिए प्रसासन ने कहां-कहां इंस्टॉल करना जरूरी है जहां पर अब इंस्टॉलेशन नहीं है लोग को बात करते है थुड़ा सा यहां के लोगों के यहां पर तिलक चौक पर एक कैमरा दि पुलिस को मिल पाएगा सर यहां पे लगा था दो तीन साल पहले अभी हट गया नहीं दिखाई देता है तो बड़ी लापरवाई दिख रही है केमरा था तो यहां पर बहुत अच्छा लगता था और एक चीज़ तो हमारी गाय वी चोरी हो गई यहां पर कुछ गाड़िया अल्रेडी चोरी हो चुकी है जैसा कि इनों ने बताया और ऐसे में अगर विज्वल्स निकल सकता तो पता चल सकता था कि किस व्यक्ति द्वारा उसको उस कैमरे को हटाया गया है यहां पता लगेगा जब कैमरा रहता है तो आदमी कुछ दिखाई कोई कोई घटना हो सकता है तो उसमें जोरू आएगा तो सिंपल और साधारण लोग जो की बहुत ही ज़्यादा दुनियादारी से मतलब नहीं रखते हैं उनको ये बात समझने में मुश्किल नहीं है कि उस कैमरे का क्या इंपोर्टेंस है लेकिन जो जिम्मेदार हैं वो समझ हैं नहीं पा रहे हैं अलग-अलग कोर्सेस करके अलग-अलग तरह से ट्रेनिंग करके बेचारे आये हुए हैं लेकिन किसी को इस बात की सूध नहीं है कि यहाँ पर लगातार अगर चोरी के घटनाय होती हैं यहाँ पर कोई घटना अंजाम दिया जाता है तो उसका फुटेज जो कि उनके लिए शम्याद सब्सके मददगार साबित हो सकता है तो उसका बेवस्ता हम क्यूं नहीं करें जो केमरे इंस्टोल किये गए व हुए थे यह मुक्य चोराय यह आनौए है जो जो हमने आपको दिखाय है यहाँ पर केमरे इस्टोल किये गए थे महिंग के कैमरे उसके लिए लाखों खर्च किये गया होंगे लेकिन वो कैमरे अब कहीं दिख नहीं रहे हैं और दिख रहे हैं तो वो काम नहीं कर रहा है बाई साब तो ऐसे इस्तिती में कहां से बिजुआ लाएंगे यह थोड़ा सोच लिजेगा अगले अपिसोड में देखना नह हैं